तो हेलो दोस्तों, आज की नई वीडियो में आप सभी का welcome. दोस्तों आज हमारे पास है ये 12 वोल्ट का DC fan जो 12 वोल्ट बैटरी से चलता है। ये देख सकते हैं दोस्तों, इसकी मोटर कुछ इस तरह से है इसकी। इसको लिए हुए दोस्तों मुझको 1.5 साल हो चुका है। 1.5 साल से इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं। इस फ़ैन को काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है ये 12 वोल्ट बैटरी पर। और इसको डायरेक्ट अगर चलाना है तो दोस्तों इसको 50 वाट सोलर पैनल से भी चला सकते हैं। जो 12 वोल्ट के 50 वाट के सोलर पैनल थे उससे चला सकते हैं। अगर इस पर 100 वाट या 150 वाट का पैनल लगाते हैं तो ये चल जाएगा, मगर इसकी मोटर रिवाइंडिंग हीट करेगी और मोटर ख़राब हो सकती है। तो इसको ज़्यादा हैवी पैनल से भी डायरेक्ट नहीं चला सकते। अगर इसको चलाना ही है, डायरेक्ट बैटरी का इस्तेमाल नहीं करना है तो 12 वोल्ट 50 वाट का जो सोलर पैनल होता है वो इनफ है इसके लिए, क्योंकि दोस्तों उसमें 2.5 एम्पेयर या 2 एम्पेयर के आसपास करंट रहता है सोलर पैनल का, तो काफ़ी है इसके लिए। इसका जो मैक्सिमम करंट जो मोटर लेती है 3 से 3.5 एम्पेयर लेती है 12 वोल्ट में, तो 2-2.5 एम्पेयर चल जाएगा इसको डायरेक्ट भी देंगे तो। आप देख सकते हैं इसके पत्तियां भी काफ़ी अच्छे डिज़ाइन इसमें हैं, क्वालिटी में है, और इसका लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों। ये जो फ़ैन है ये cabin fan बोलते हैं इसको, जो ट्रक और बसों में लगाए जाते हैं वो फ़ैन है ये। इसको वाल पर भी हैंग कर सकते हैं, देखिए दीवार पर भी, और इसको स्टैंड या टेबल वगैरह पर भी रख कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस फ़ैन को। देखने में और लुक वाइज काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी भी अच्छी है दोस्तों। क्योंकि 12 Volt dc fan जो ये इस तरह का फ़ैन है, मेरे पास एक और था, उसको मैं तकरीबन 2.5 साल चला चुका हूँ दोस्तों, 2.5 से 3 साल तक चल चुका है I think. तो वो भी फ़ैन अच्छा था मेरे पास। ये 1.5 साल से चला रहा हूँ, मगर इसकी क्वालिटी थोड़ा उससे बेटर मिली है मुझे। और दोस्तों इसकी प्राइस की बात करूँ तो ये मुझको पड़ा था तकरीबन 850 रुपये में। 950 उन्होंने बताए थे, 100 रुपये डिस्काउंट दिए हैं, तो 850 में ये मुझको मिला है। जहाँ पर ये ट्रक का लारियों का सामान मिलता है वहाँ से लिया था, तो मुझको 100-150 रुपये ऑफलाइन में थोड़ा कम ही मिला है। और क्वालिटी वाइज भी काफ़ी अच्छा है। नो गारंटी नो वारंटी, यानी तब तक चला तब तक इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो दूसरा।
और जो इसकी मोटर की बात करूं तो वो भी काफ़ी अच्छी हैवी है। इसमें 12 वोल्ट में दोस्तों और भी फ़ैन आते होंगे, आपने देखे हैं जो 555 मोटर वाले होते हैं, छोटी मोटर या 775 ऐसा कुछ रहती है मोटर, उसके भी फ़ैन आते हैं दोस्तों 12 वोल्ट में। मगर क्या है, वो ज़्यादा देर चलाएंगे तो हीटअप करते हैं, यानी गर्म होते हैं। उसकी जो मोटर होती है रिवाइंडिंग वो गर्म होती है और स्पीड भी स्लो होती है, जल्दी ख़राब होते हैं। क्योंकि मैं इस्तेमाल करके देख चुका हूँ उसको। अगर लॉन्ग टाइम अगर यूज़ करना है तो हम यूज़ नहीं कर सकते, मगर इस फ़ैन को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि मैंने खुद चला कर देखा है इसको। तकरीबन रात को 8 से 10 घंटे मैं यूज़ करता हूँ इसको। जब भी लाइट वगैरह जाती है या लाइट नहीं जाती है तो भी इमरजेंसी कभी हम यूज़ कर लेते हैं इसको। तो 8-10 घंटे, कभी कभी एक एक दिन भी यूज़ करता हूँ 24 आवर्स, तो भी इसकी जो मोटर है उतना हीट नहीं होती है, आराम से चल जाता है ये। अगर हम रात को ही इस्तेमाल करते हैं 8 से 10 घंटे तो आराम से 2 साल 2.5 साल तो निकाल ही लेगा, क्योंकि लास्ट टाइम भी मेरे पास ये फ़ैन था। तो ये इस पर डिपेंड करता है कि थोड़ा अच्छी कंपनी का हो, क्वालिटी अच्छी हो और जो उसकी मोटर की क्वालिटी है वो अच्छी है, तो उस हिसाब से चलते हैं ये फ़ैन। मगर फिर भी जो छोटे फ़ैन होते हैं उससे तो बेटर ही है ये। देखिए यहाँ पर अंदर इस साइड इसके मैग्नेट लगे होते हैं। इसमें ख़राब होने वाली एक ही चीज़ है, जो इसके अंदर जो ब्रश लगे होते हैं, कार्बन ब्रश, वो चल चल के रोटेटर के ऊपर घिस जाते हैं, तो ही इसकी स्पीड और मोटर की जो फ़ैन है वो स्लो होता है। अगर इसके कार्बन चेंज कर कर अगर मिलते हैं तो चेंज कर कर अगर हम चलाएंगे तो फिर से ये नई की तरह यूज़ चल जाएगा। और कभी कभी जो इसका रोटेटर होता है, देख सकते हैं यहाँ पर अंदर रॉड दिख रही है इसकी, ये देखिए, तो उसके सामने एक ब्रश आता है जो कार्बन चलते हैं। अगर उस ब्रश कार्बन जो चलते हैं उस रोटेटर के ऊपर जो कॉपर का ये आता है क्लिप, वो अगर घिस जाते हैं तो भी ये फ़ैन ख़राब हो सकता है दोस्तों। तो आपको प्राइस भी मैंने बता दी है। और ये कितने एम्पेयर लेता है इसकी बात करूँ तो ये मैक्सिमम 3 से 3.5 एम्पेयर लेता है ये 12 वोल्ट बैटरी से। अगर हम इसको 40 H की बैटरी पर चलाएंगे तो फुल नाइट चल जाएगा ये, बिना बिजली बिना इलेक्ट्रिसिटी के भी इसको रात भर यूज़ कर सकते हैं 12 वोल्ट 40 H की बैटरी के ऊपर दोस्तों। काफ़ी अच्छा फ़ैन है ये, इसीलिए मैंने इसको लिया था। जब भी हमारे पास लाइट जाती है, हमारे BLDC fan of होते हैं, तो इसको हम यूज़ में लेते हैं इमरजेंसी के तौर पे। तो कभी भी ये मतलब चलते चलते हीट नहीं होता है, रुकता नहीं है, हमारा काम चल जाता है दोस्तों।
इसको हमने इस वायर के साथ कनेक्ट किया है 12 वोल्ट की बैटरी पे। और इसकी वारंटी तो नो गारंटी नो वारंटी है, मगर फिर भी दूसरे जो छोटे मोटे फ़ैन होते हैं उससे तो बेटर है, तो अच्छा यूज़ आता है, इसलिए इसको मैंने दोबारा से परचेस किया है। 2.5-3 साल भी चल जाएगा तो काफ़ी है हमारे लिए। सिर्फ हमको कभी कभी इमरजेंसी में लेना है, रात को अगर लाइट चली जाती है तब। तो ये थी दोस्तों इस 12 वोल्ट dc fan के बारे में वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट आपको इसको हम चलाकर देखेंगे मैक्सिमम कितने एम्पेयर लेता है इसके सोलर चार्ज कंट्रोलर को लगाकर। इसके साथ एक और डिवाइस भी मैंने कनेक्ट की है जो इसकी मोटर को कम या ज़्यादा कर सकते हैं हम, क्योंकि आपने गौर किया होगा यहाँ पर इसके बटन वगैरह कुछ भी नहीं है इसकी स्पीड को कम ज़्यादा करने के लिए। जो अगर हम डायरेक्ट लगाएंगे तो मैक्सिमम ये अपनी फुल स्पीड पे ही चलेगा। अगर हमको स्लो चलाना है, कम चलाना है, तो भी एक स्पीड कंट्रोलर मोटर डिवाइस आता है इसका, उसको भी मैं आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा इस पर कितना एम्पेयर लेता है कम करने पर, स्लो करने पर, ज़्यादा स्पीड बढ़ाने पर, वो भी आपको इसकी जानकारी दूंगा अगली किसी नेक्स्ट वीडियो में। अभी हमने इसकी सफाई कर दी है क्योंकि बहुत दिनों से इसको साफ़ नहीं किया था, और फिर भी थोड़े बहुत इसके पत्तियों पर अभी है, इसको खोल कर साफ़ करना था, वो तो अभी मेरे को टाइम नहीं था तो ऐसे ऊपर से ही साफ़ कर चुका हूँ इसको। फिर भी अच्छा लग रहा है अभी, क्योंकि हमारे यहाँ पर थोड़ा डस्ट ज़्यादा जमा होती है दोस्तों, यहाँ पर धूल वगैरह बहुत ज़्यादा आती है, तो इसलिए बार बार इसको साफ़ करना पड़ता है हमको। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर और अपना ख्याल रखिए।